गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Surface Area Volume part 4। उसमें हम फ्रस्टम का Surface Area Volume कवर करेंगे बच्चों। ये पार्ट में हम फ्रस्टम का Surface Area Volume कवर करने वाले हैं। ओके बच्चों, तो व्हाट इज फ्रस्टम? फ्रस्टम क्या है एक्चुअली, वो तो हमें पता होना ही चाहिए। तो हमको पता है भाई कॉन क्या है, तो कॉन क्या है, ये हमारा कॉन है बच्चों। ओके, ये क्या है, कॉन। क्लियर। तो फ्रस्टम क्या है, तो ये जो कॉन है उसका ये बेस है, ये क्या है, बेस। तो वो बेस उसके पैरेलल एक कोई भी पार्ट में से कट कर दो तो ये जो हमारा पोर्शन बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, फ्रस्टम बन जाएगा बच्चों। ये क्या हमारा हो गया, फ्रस्टम। क्लियर। तो ये हमारा हुआ फ्रस्टम। समझ में आ रहा है बच्चों? तो ये फ्रस्टम है। तो ये फ्रस्टम है, उसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, Surface Area. एक तो Surface Area and second thing Volume, ये दोनों हमें उसका फाइंड आउट करना है। क्लियर बच्चों? ओके, तो यहाँ देखो आपको दिखाया हुआ है भाई फ्रस्टम ऑफ कॉन क्या है, फ्रस्टम ऑफ कॉन। तो यहाँ से ये पैरेलल कट किया तो ये जो पोर्शन हमें मिला वो क्या है, फ्रस्टम ऑफ कॉन है। समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, तो उसका Surface Area एंड Volume हमें पढ़ना है। ओके, तो पहले तो हम Surface Area डिराइव कर लेते हैं बच्चों। Surface Area, ओके, तो हमें पता है कॉन का Surface Area, उसका इक्वेशन क्या था बच्चों, तो कॉन के लिए था पाई आर एल। क्या था, पाई आर एल। क्लियर। कॉन का फ्रस्टम एरिया था, सॉरी Surface Area था पाई आर एल। तो यहाँ हमारे पास फ्रस्टम है, तो फ्रस्टम क्या है, पार्ट ऑफ कॉन है, यानी दो कॉन। ओके, यहाँ आप देख सकते हो भाई एक ये जो कॉन है उसको कट किया, यहाँ से कट किया, यानी हमारे पास दो कॉन का डिफरेंस हुआ है, ये बड़ा कॉन और ये छोटा कॉन, उसका डिफरेंस यानी क्या हुआ, तो उसका डिफरेंस यानी फ्रस्टम। समझ में आ रहा है ना? तो ये दोनों कॉन का एरिया का डिफरेंस हमें फाइंड आउट कर लेना है, दैट इज हो जाएगा frustum of Surface Area of frustum. तो यहाँ curve Surface Area of frustum हमें फाइंड आउट करना है और Total Surface Area of frustum find out करना है। तो चलिए भाई बच्चों, पहले तो ये फिगर हम समझ लेते हैं, फिगर में कैसे हमने ड्रॉ किया हुआ है, कौन बनाया हुआ है। तो ये जो कॉन है उसका टोटल कॉन का हाइट, ये जो कॉन है उसका हाइट हमने क्या ले लिया बच्चों, एच वन। यहाँ एच वन ही लेना है, एच नहीं लेना है, समझ में आ रहा है ना? ओके, ये जो उसका स्लांट हाइट है कॉन का एल वन लिया हुआ है, क्या लिया हुआ है बच्चों, एल वन। ओके, इसको डिनोट किया हुआ है। ये जो कॉन है वो ए बी सी कॉन है, ए बी सी कॉन है। ओके, उसमें यहाँ से हम डी ई से एक बी सी को पैरेलल कट करेंगे, यानी बी डी E C B क्या हो जाएगा हमारा बच्चों? फ्रस्टम हो जाएगा। ओके, तो ये जो फ्रस्टम है उसका लेंथ हम लेते हैं L, slant height. Slant height हम क्या लेंगे बच्चों? एल लेंगे। फ्रस्टम का स्लांट हाइट एल है। समझ में आ रहा है ना फ्रस्टम कौन सा है? ये वाला पोर्शन फ्रस्टम है, ध्यान रखना है। ये वाला पोर्शन हमारा क्या है? फ्रस्टम। तो ये स्लांट हाइट कितना हुआ बच्चा? तो ये बच्चों ये स्लांट हाइट हुआ एल हुआ। क्या हुआ? स्लांट हाइट एल। फ्रस्टम का हाइट कितना लेंगे? तो फ्रस्टम के हाइट को डिनोट करेंगे एच से बच्चों। ओके ओके, यहाँ जो कॉन था उसका जो बेस है उसका रेडियस हम लेंगे आर वन। क्या लेंगे बच्चों? आर वन। और ये जो फ्रस्टम है यानी स्मॉल कॉन है, ये जो स्मॉल कॉन बन रहा है A D B, A D B sorry A D E, ये जो स्मॉल कॉन बन रहा है उसका जो बेस हुआ उसका हम रेडियस लेंगे बच्चों आर टू। क्लियर? तो पहले तो नोटेशन ध्यान रखना है, ये सब नोट करना है, ऐसे ही करना है, चेंज नहीं करना है, अपने हिसाब से नहीं करना है। ओके, टोटल कॉन का height H one, slant length L one, frustum का slant length L, height frustum का एच। क्लियर? ओके, तो ये जो छोटा कॉन है उसका हाइट क्या होगा बच्चों? तो टोटल हाइट है एच वन और फ्रस्टम का हाइट है एच, फ्रस्टम का हाइट है एच, तो एच वन माइनस एच करोगे तो ये जो छोटा कॉन है ए डी ई उसका हाइट बन जाएगा H one minus H. Same ये छोटा कॉन है ए डी ई उसका स्लांट हाइट क्या बनेगा बच्चों? तो छोटा कॉन ए डी ई उसका स्लांट हाइट बन जाएगा, टोटल स्लांट हाइट है एल वन और फ्रस्टम का स्लांट हाइट है एल, तो N L one minus L हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? L one minus L. Clear? तो फिगर समझ में आ गया? ओके, अभी हमें पता है सिमिलैरिटी वाला, ओके, ट्रायंगल का सिमिलैरिटी। तो यहाँ आप देख सकते हो in triangle A B C, okay, triangle A B C क्या है? कॉन है। ट्रायंगल ए बी सी हमारा क्या है? कॉन। उसमें फ्रस्टम हमने कौन सा बनाया? D E C B. Frustum कौन सा बनाया बच्चों? D E C B. Radius R one and R two आपको पता चल गया। ओके, फ्रस्टम का हाइट एच है। Okay, in triangle A B G, अभी A B G right angle triangle है बच्चों। ए बी जी क्या है? Right angle triangle. A B G right angle triangle है। ओके, और डी एफ उस जो बी जी को पैरेलल है, डी एफ क्या है? पैरेलल टू बी जी। हमने बोल दिया पैरेलल कट करना है, इसलिए पैरेलल हुआ, D F parallel to B G. So triangle A B G and A D F are similar. क्या है? सिमिलर है। A B G triangle A B G and triangle A D F are similar. तो सिमिलरिटी पता है हमें, ओके, साइड का प्रपोजल क्या होता है, इक्वल होता है। तो यहाँ क्या होगा, D F upon B G, D F upon B G, ये हमारी साइड डी एफ है बच्चों, क्या है, D F, D F upon B G, ये हमारा side B G, D F upon B G equal to A F upon A G, A F upon A G. समझ में आ रहा है ना बच्चों? ओके, ये ट्रायंगल की सिमिलरिटी हमने पढ़ी हुई है। और क्या बोल सकते हो, A D upon A B, A D upon A D upon A B. Clear, ये हम लिख सकते हैं, ये हमने यहाँ लिख दिया। अभी जो सब वैल्यू रखा था वो रख देते हैं। डी एफ इक्वल टू हमने क्या लिया हुआ है, आर टू, और B G equal to R one, यानी R two upon R one equal to A F क्या है हमारा बच्चों, तो यहाँ देख सकते हो ए एफ क्या होगा, एच वन माइनस एच होगा, यानी H one minus H upon H, H one. A G क्या है हमारा, H one total height. Okay, वैसे ए डी क्या है हमारा, तो ए डी हमारा क्या है बच्चों, एल वन माइनस एल है, और ए बी क्या है, एल वन है, यानी L one minus L upon L one. Clear बच्चों, समझ में आ रहा है? ओके, अभी आप देख सकते हो एच वन माइनस एच, यहाँ हमने जो लिखा हुआ है H one minus H upon H one, तो क्या हो जाएगा, H one upon H one minus H upon H one. H one upon H one क्या होता है, one, one minus H upon H one. Clear बच्चों, तो ये हमने यहाँ रख दिया one minus H upon H one. Same same way L one minus L upon L one equal to one minus L upon L one. Clear. अभी हमें यहाँ स्लांट हाइट की ही ज़रूरत है, क्योंकि हम क्या फाइंड आउट कर रहे हैं, यस Surface Area. तो कौन का Surface Area क्या था, पाई आर एल, यानी यहाँ क्या था, स्लांट हाइट। तो फ्रस्टम में भी क्या आएगा, स्लांट हाइट ही आएगा, उसमें हाइट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हाइट वाला हम साइड में रखते हैं, तो क्या हुआ, तो R two upon R one, R two upon R one, आप देख सकते हो यहाँ R two upon R one equal to one minus L upon L one. अभी ट्रांसपोज कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, L upon L one equal to one minus R two upon R one, यानी one minus R two upon R one. L C M R one ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, R one minus R two upon R one हो जाएगा। क्लियर बच्चों, समझ में आ रहा है? ओके, अभी क्या करना है, दोनों का रेसिप्रोकल करना है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों का। लेफ्ट हैंड साइड, ये लेफ्ट हैंड साइड है हमारा, ये राइट हैंड साइड है, दोनों का क्या कर लेते हैं हम, रेसिप्रोकल। तो रेसिप्रोकल कर लिया तो क्या हुआ, L one upon L equal to R one upon R one minus R two.
ओके, अभी क्या करेंगे, ये जो L है यहाँ L one upon L, L क्या है डिवाइड में, उसको ट्रांसपोज करोगे तो क्या हो जाएगा आर वन से मल्टीप्लाई, यानी L one equal to R one into L upon R one minus R two. Clear बच्चों, ये ध्यान रखना है, यहाँ तक पता चल गया। ओके, अभी C S A of frustum क्या हो जाएगा, हो जाएगा बच्चों, तो C S A of frustum यानी frustum of, sorry, C S A of cone A B C minus C S A of cone A D, यानी बड़े कॉन का सी एस ए में से छोटे कॉन का सी एस ए माइनस करते हैं। बड़े कॉन का जो सी एस ए कॉन ए बी सी, उसमें से छोटा कॉन यानी कॉन ए डी, उसको माइनस कर दो तो क्या मिल जाएगा हमें, सी ए, फ्रस्टम, फ्रस्टम का सी एस ए मिल जाएगा। ओके, बड़ा कौन है तो pi R L, C S A क्या है कौन का, पाई आर एल है। ओके, ये जो बड़ा कौन है उसमें आर क्या है, आर वन है बच्चों, है ना, आर क्या है आर वन और एल क्या है एल वन, यानी pi R one L one लिख दिया। ओके, ये जो छोटा कौन है उसमें आर क्या है are to, छोटे कौन के अंदर आर क्या है बच्चों are to है। ओके, यानी पाई are to, और लेंथ कितना होगा, तो लेंथ होगा, स्लांट लेंथ कितना होगा एल वन माइनस एल होगा, यानी एल वन माइनस एल। अभी हमने यहाँ बच्चों आपने देख लिया एल वन का वैल्यू फाइंड आउट किया, तो एल वन का वैल्यू क्या था, तो L one equal to R one into L upon R one minus R two, वो वैल्यू यहाँ एल वन की पुट करनी है हमें। ओके, यहाँ हमने पुट कर दिया तो pi R one L into R one upon R one minus R two minus pi R two R one L upon R one minus R two minus L. Clear, यहाँ एल वन का वैल्यू पुट किया, ये एल वन का वैल्यू पुट किया और ये एल वन का वैल्यू पुट किया। समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, अभी सिंप्लीफाई करते जाओ तो सिंप्लीफाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, तो ये वाला मिलेगा pi R one square L upon R one minus R two minus R two square R one upon R one minus R two. Clear, अभी दोनों में पाई एल कॉमन है, पाई एल कॉमन निकाल दिया, R one square minus R two square upon R one minus R two. यहाँ ऊपर देख सकते हो A square minus B square वाली प्रॉपर्टी का यूज करोगे तो क्या हो जाएगा, R one minus R two into R one plus R two upon R one minus R two. ये क्या हो गया, कट हो गया, यानी क्या बचा R one R two. Pi L तो ऑलरेडी था, पाई इंटू एल, तो इक्वेशन क्या हो गया, C S A of frustum pi into L R one plus R two. ये क्या हो गया, C S A of frustum. समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, अभी करना है total surface area of frustum. तो ये जो हमारा फ्रस्टम है बच्चों, ये हमारा फ्रस्टम है, उसका Total Surface Area. तो सी एस ए तो हमने फाइंड आउट कर लिया बच्चों। सी एस ए ऑफ फ्रस्टम क्या था? Pi L into R one plus R two था। चलो तो वो तो यहाँ रख देते हैं। अभी उसमें टॉप और बॉटम दो बेस है, है ना, तो यानी टॉप साइड और बॉटम साइड दो सर्कल है, एक सर्कल यहाँ है, एक सर्कल नीचे। क्लियर? तो दोनों सर्कल का एरिया हम क्या कर, कर देंगे, ऐड कर देंगे। यहाँ रेडियस क्या था बच्चों, आप देख सकते हो रेडियस क्या लिया था हमने, आर टू, स्मॉल सर्कल का रेडियस आर टू लिया था और बिग सर्कल का रेडियस आर वन, यानी pi R one R two square, इसका क्या होगा पाई आर टू स्क्वायर, इसका क्या होगा पाई आर वन स्क्वायर, दोनों यहाँ क्या कर देते, ऐड कर देते। समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, अभी सब में से पाई कॉमन निकाल दिया, सब में से पाई क्या किया कॉमन, तो क्या हो जाएगा ब्रैकेट के अंदर R one plus R two into L plus R one square plus R two square. तो ये क्या हो गया total surface area of frustum, total surface area of frustum. तो समझ में आ गया बच्चों? तो फ्रस्टम का सी एस ए, फ्रस्टम का सी एस ए क्या है बच्चों? तो फ्रस्टम का सी एस ए है पाई इंटू, फ्रस्टम का सी एस ए क्या है बच्चों, pi into L into R one plus R two, pi into L into R one plus R two, ये क्या हुआ सी एस ए। अभी Total Surface Area क्या होगा बच्चों? तो Total Surface Area है पाई इंटू क्या होगा R one plus R two into L जो सी एस ए में है already, plus R one square plus R two square. Clear बच्चों? तो ये दोनों इक्वेशन आपको याद रखना है, इसको यूज करके हम बहुत सारे प्रॉब्लम, वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। ओके बच्चों, चलिए तो यहाँ एक क्वेश्चन है, the radii of the one of the ends of the frustum of cone is 45 centimetre. 45 centimetre क्या है? तो फ्रस्टम का हाइट दिया हुआ है बच्चों, 45 सेंटीमीटर क्या दिया हुआ है, फ्रस्टम की हाइट। क्लियर? तो ये जो फ्रस्टम है हमारा उसका हाइट 45 सेंटीमीटर दिया हुआ है, उसका रेडियस कितने है, क्या क्या है, तो रेडियस उसकी 28 और 7 है, 28 और 7। Clear? Find its volume, curve surface area and surface, total surface area. उसका वॉल्यूम फाइंड आउट करना है। ओके, तो वॉल्यूम का डिराइव हमने अभी नहीं देखा हुआ है। ओके, तो पहले तो हम सी एस ए और टी एस ए फाइंड आउट कर लेते हैं। क्लियर? तो सी एस ए वाला इक्वेशन हमें पता है। तो सी एस ए क्या था, कर्व Surface Area क्या था बच्चों, कर्व Surface Area था pi into R one plus R two into L. Clear? L equal to क्या होगा बच्चों, तो एल इक्वल टू होगा root of S square plus R one minus R two whole square होगा। क्लियर? ये एल का वैल्यू है। ओके, और Total Surface Area का इक्वेशन क्या है? Pi L into R one plus R two plus pi R one square plus pi R two square. तो इसका यूज करके हम कर्व Surface Area और Total Surface Area find out कर सकते हैं। हमारे पास क्या है बच्चों, तो हमारे पास यहाँ आप देख सकते हो तो एच है, एच हमारे पास है, क्लियर, एच इक्वल टू है, आर वन और आर टू भी है, आर टू और आर वन भी हमारे पास है। ओके, तो ये सबको यूज करके हम क्या करेंगे, फ्रस्टम का curve Surface Area and Total Surface Area find out करना है। हमारे पास एल नहीं है बच्चों, तो पहले हमें एल फाइंड आउट करना पड़ेगा। ओके, तो एल का इक्वेशन आपको पता चल गया। हाँ, तो एल क्या है, तो एल इक्वल टू, एल क्या है बच्चों, L equal to H two square plus R one minus R two square. तो वो वैल्यू पुट करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, slant line, slant length. Okay, L height कितना था, 45, 45 square plus 28 minus 7 square. तो इसको आप सिंप्लीफाई करते हो तो 49.65 सेंटीमीटर, ये क्या मिल गया हमें, स्लांट लेंथ मिल गया। क्लियर। अभी हमें क्या फाइंड आउट करना है, कर्व Surface Area. इक्वेशन में पुट कर दो सब, आर वन आर टू एल सब पुट कर दिया, आपको पता है सब वैल्यू हमारे पास है, सब पुट कर दिया। तो हमें क्या मिल रहा है, 5461.5 centimetre square. Total curve Surface Area equation याद रखना है, pi R one plus R two into L plus pi R one square plus pi R two square. ये तो हमको मिल गया कर्व Surface Area, उसमें pi R one square plus pi R two square add करना है, यानी Total Surface Area मिल जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, यहाँ तक पता चल गया। तो पहले तो आपको क्या करना है, डिराइव करना है इक्वेशन। क्या करना है, डिराइव करना है इक्वेशन। डिराइव आप नोट में नोट डाउन भी कर लो बच्चों, जो अभी मैंने करवाया, एक बार पॉज कर लो, स्टार्टिंग से फिर से वीडियो देख लो, वीडियो देख के ड्रॉ, ड्राइंग बना लो उसका, फिर उसको बना के खुद सॉल्व करो, और नहीं पता चल रहा है तो फिर से एक बार देख लो, लेकिन आपको खुद एक बार सॉल्व करना है। Equation C S A of frustum याद रखना है बच्चों, C S A of frustum हमें याद रखना है। ओके, वो याद रखोगे तभी ये आप सॉल्व कर पाओगे। क्लियर बच्चों? तो C S A of frustum क्या है, तो C S A of frustum है pi R one plus R two into L, और Total Surface Area का इक्वेशन क्या है, तो pi into R one plus R two into L plus R one square plus R two square. ये दोनों आपको याद रखना बच्चों। ओके, तो नोट में नोट डाउन करना भू-, मत भूलना। यहाँ पता चल गया आपको सी एस ए वाला और टी एस ए वाला। ओके, उसका जो volume वाला है क्वेश्चन वो हम कल करेंगे बच्चों, नेक्स्ट टॉपिक में volume लेंगे, पहले हम सी एस ए ही ले लेते हैं। ओके, तो टेक्स्ट बुक में ये जो पोर्शन है ये वाला, यहाँ जो सॉल्यूशन किया हुआ है टेक्स्ट बुक में, उसमें क्या किया हुआ है, पहले आपने टोटल कॉन का C S A find out किया, फिर छोटे कॉन का C S A find out किया, फिर दोनों से सब्ट्रैक्ट कर लिया। लेकिन इसका यूज हमें नहीं करना है, ये वाला हमें नहीं करना है। हमें क्या करना है, डायरेक्ट इक्वेशन का यूज करना है। यानी यहाँ तक आपको कुछ नहीं करना है, ये वाला आपको छोड़ देना है। क्लियर बच्चों, ये छोड़ देना है। क्लियर, समझ में आ रहा है? ये पोर्शन आपको नहीं करना है, आपको क्या करना है, इक्वेशन का ही यूज करना है और डायरेक्ट सॉल्व करना है। तो सी एस ए और टी एस ए यानी Total Surface Area और कर्व Surface Area पता चल गया बच्चों कैसे फाइंड आउट किया। ओके, यहाँ एक और क्वेश्चन है हमारा, उसमें हमें मेटालिक शीट की बात की, वो ये बकेट है, ये बकेट जो है उसमें मेटल जो बकेट है, ओके, तो बकेट जो है उसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। Find the area of the metallic sheet use to make a bucket. Okay, तो आपको पता होगा बकेट ऊपर से ओपन होती है, ये बकेट ऊपर से क्या होती है, ओपन। क्लियर। तो इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, एक तो ये जो फ्रस्टम है, ये वाला पोर्शन फ्रस्टम है, क्लियर। नीचे क्या है, ये वाला पोर्शन सिलेंडर है, आप देख सकते हो नीचे सिलेंडर है। ओके, तो ये जो फ्रस्टम है, तो फ्रस्टम का हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो curve surface area C S A find out करना पड़ेगा। क्लियर। प्लस क्या करना पड़ेगा, ऊपर से ओपन है लेकिन नीचे से तो क्लोज होगा ना बच्चों, बकेट होती है नीचे से क्लोज होती है, यानी ये जो पोर्शन है उसका क्या फाइंड आउट करेंगे हम, एरिया, यानी ये जो सर्कल है उसका एरिया पाई आर स्क्वायर. और क्या है, तो ये जो नीचे उसका बेस है वो सिलेंडर है, तो सिलेंडर का यहाँ में क्या करना है, तो सिलेंडर का भी C S A find out करना है। ओके, तो प्लस सिलेंडर का सी एस ए, ये तीनों का प्लस करोगे तो total surface area of bucket मिल जाएगा। क्लियर। तो यहाँ हमको क्या दिया हुआ है, टोटल बकेट का हाइट दिया हुआ है, two circular end of the bucket are 45 centimetre. एक तो ये इसका रेडियस है, ये वाला रेडियस 45 और ये वाला रेडियस हमारा 25। ओके, और उसका टोटल हाइट है, वर्टिकल हाइट है हमारा 40। ओके, यहाँ जो सिलेंडर है उसका बेस जो है उसका है हमारा बेस का हाइट 6 सेंटीमीटर। समझ में आ रहा है, यानी ये सिलेंडर का हाइट क्या है, 6 सेंटीमीटर। तो ये जो फ्रस्टम हुआ उसका हाइट क्या हो जाएगा बच्चों, हाइट बोल रहा हूँ, स्लांट हाइट नहीं बोल रहा हूँ, हाइट कितना हो जाएगा, 40 माइनस सिक्स यानी 34, 40 माइनस सिक्स यानी 34 हो जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चों? ओके, अभी इसका यूज करके C S A of frustum, तो फ्रस्टम का C S A find out करना है। क्या है इक्वेशन, क्या था बच्चों, C S A of frustum क्या था, यस यस, सोचो सोचो जल्दी, यस। ओके, तो C S A of frustum क्या था बच्चों, C S A of frustum pi S R One plus R two into L. Okay बच्चों, ओके। अभी बेस जो है, जो एक साइड क्लोज है, छोटा सर्कल है, उसका एरिया लेना है पाई आर स्क्वायर। ओके, समझ में आ रहा है? ओके, वो आर टू ले लिया हुआ है इसलिए R two square, pi R two square. अभी सिलेंडर, तो सिलेंडर का सी एस ए क्या होगा बच्चों, याद करो जल्दी। सिलेंडर का सी एस ए क्या होगा, जल्दी जल्दी। Yes yes, pi R H है ना। ओके, तो पाई आर एच सही हो या गलत बोलो जल्दी। टू पाई आर एच या pi R H? Two pi R H होगा, yes, two pi R H. Clear. तो ये क्या हो गया, C S A of cylinder. Clear बच्चों। अब ये तीनों का एरिया फाइंड आउट कर लो, C S A find out कर लो, सबका प्लस कर लो, तो आपको क्या मिल जाएगा, एरिया ऑफ मेटालिक शीट, यानी कितना मेटालिक शीट आपको यूज करना है वो आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ हमें पता है कर्व Surface Area frustum, उसके लिए हमें एल चाहिए, हमें यहाँ एल नहीं दिया हुआ है। तो एल का इक्वेशन क्या था, तो L equal to root of S square plus R one minus R two whole square. Clear. R one greater than R two लेना है बच्चों, यानी जो बड़ा है वो आगे लेना है, छोटा पीछे लेना है। R one minus R two whole square. Okay, ये स्लांट लेंथ का इक्वेशन है, तो आप स्लांट हाइट फाइंड आउट कर लोगे, वो पुट कर दोगे वैल्यू सब, तो आपको क्या मिल जाएगा, total surface area for metallic sheet. Clear, उसका ये आंसर आ गया। क्लियर बच्चों, यहाँ तक पता चल गया। ओके, तो अभी हमने जो किया only curve surface area and total surface area की बात की हुई है, volume की बात अभी बाकी है। Volume का डेरिवेशन यानी डिराइव करना, volume का इक्वेशन ये है, उसको डिराइव कैसे किया, वो कैसे आया, वो हमें कल करना है। लेकिन आज इतना करना है तो आपको यहाँ क्या करना है, आपको करना है उसका डिराइव प्रिपेयर करना है, कैसे इक्वेशन आ रहा है उसका डेरिवेशन आपको प्रिपेयर करना है। डिराइव कैसे किया हुआ है वो एक दो तीन बार देख लो। ओके, उसका सॉफ्ट कॉपी भी मैं आपको साथ में दे दे दूँ, दे देता हूँ, तो वो आप एक दो बार देख लेना। ओके, इक्वेशन प्रिपेयर कर लेना है, डिराइव कभी कभार आ जाता है एग्जाम में, तो डिराइव भी आपको तैयार कर लेना है। ओके, बाद में कल हम करेंगे volume का डेरिवेशन, यानी volume को डिराइव करेंगे, ये इक्वेशन कैसे आया वो हम कल देखेंगे। ओके बच्चों, तो यहाँ तक आपको आज करना है।
क्लियर? और ये दो जो क्वेश्चन है, यहाँ एक दो दो क्वेश्चन है, एग्जाम्पल ट्वेल्व, उसके अंदर curve surface area, total surface area, वो आपको आज ही फाइंड आउट कर लेना है, इसके साथ ही सॉल्व कर लेना है। एग्जाम्पल थर्टीन, इसके अंदर volume है इसलिए अभी आप इसको छोड़ दो। ओके, एग्जाम्पल फोर्टीन, उसमें अंदर, उसके अंदर दोनों क्वेश्चन कंबाइंड है, volume और एरिया, तो volume वाला क्वेश्चन अभी हमें छोड़ देना है, फाइंड द volume, लेकिन एरिया वाला क्वेश्चन कर लेना है। ओके, तो एरिया वाला क्वेश्चन आप फाइंड आउट कर लो, Total Surface Area कितना मेटल सीट चाहिए, सी एस ए और जो भी है वो आप यहाँ पुट करके इक्वेशन में कर देना। ओके बच्चों, नहीं पता चल रहा है तो मैं करवाऊंगा बाद में, लेकिन आज इतना करना है। ओके बच्चों, बाय।